हेलो एवरीवन, मैं MITHUN SINGH स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। EMRS यानी कि एकलव्य मॉडल रेसिडेंशियल स्कूल का एग्जाम कंडक्ट कराया जा चुका है पीजीटी और प्रिंसिपल के पोस्ट के लिए। आप सभी का डाउट होगा कि प्रिंसिपल और पीजीटी वाले पोस्ट के एग्जाम के REVIEW को देखकर हमें क्या फायदा होगा। तो देखिए, जो भी क्वेश्चन पेपर जो है सभी लोगों के लिए कॉमन है, जनरल पेपर है, उसे आपको देख लेना चाहिए, चाहे वो करंट अफेयर्स हो, हिंदी इंग्लिश की जो है वो क्वेश्चन है, उन्हें आपको देख लेना चाहिए। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की वीडियो। कैसा था आज का पेपर, हार्ड, टफ या फिर मॉडरेट क्वेश्चन पूछे गए थे। 16/12/2023 का जो क्वेश्चन पेपर का लेवल था ये वेरी फर्स्ट टाइम हो रहा है, तो इसे देखना जरूरी है, इसे मिस करने की कोई जरूरत नहीं है। आपको जो है और दोस्तों तक भी इसे पहुंचाना है ताकि वो जो है टीजीटी का एग्जाम अच्छे से दे पाए, और आपको किन लेवल पे और किस स्तर पर पढ़कर जाना है इसका जो है आपको ध्यान रखना होगा। तो चलिए मैं पीडीएफ ओपन कर देता हूं आप लोगों के लिए और पीडीएफ टेलीग्राम पे मैं अवेलेबल करा दूंगा। देखिए क्वेश्चन जो है जनरल अवेयरनेस का वो क्या पूछा गया था। जॉन गुडमैन ने सर्वप्रथम जो प्रिंटिंग प्रेस है वो जर्मनी में बनाया, उसके द्वारा उस प्रेस में प्रकाशित पहली बुक का नाम क्या था? The Bible, the Republic, the Odyssey, the Magna Carta, ये आपको बताना है। ये क्वेश्चन पूछा गया था। तो ये देखिए स्टैटिक्स जीके से सवाल पूछा गया था पहला। आगे बढ़ेंगे, उस प्रक्रम का क्या को क्या कहा जाता है जिसके माध्यम से जीवाणु और कवक के एंजाइम अपरद को अधिक सरल और अकार्बनिक पदार्थ में अवक्रमित करते हैं, इसके बारे में आपको बताना था। आगे देखिए students and teacher holistic advantage, देखिए एक सार्थक जो है एक स्कीम चलाई गई है, सार्थक स्कीम में जो है इसका क्या रिजल्ट होगा वो आपको बताना था, सार्थक का क्या मोटिव है इसके बारे में आपको बताना था। आगे देखिए, नई शिक्षा नीति के अनुसार किस वर्ष तक व्यावसायिक शिक्षा सहित उच्चतर शिक्षा में सकल नामांकन का अनुपात 50% बढ़ाए जाने का लक्ष्य रखा गया है, ये आपसे पूछा गया था। न्यू एजुकेशन पॉलिसी का जो मोटो है, लक्ष्य है, उसके बारे में सवाल पूछा गया था। 2023 में आयोजित महिला वर्ग की टी ट्वेंटी कप का जो है विजेता टीम कौन सी रही थी ये बताना है। South, South Africa, England, Australia या फिर भारत, ये सवाल पूछा गया था। देखिए मिल्पा, रोका, लद्दाख, ये जो है अलग-अलग नाम जो है किसका है, ये भूगोल से, ज्योग्राफी से ये सवाल पूछा गया था। आगे देखिए थोड़ा सा जो है उल्टा उल्टा वगैरह जो है क्वेश्चन दिखेगा। देखिए यहाँ से आपको जो है रीजनिंग पार्ट का क्वेश्चन दिख जाएगा, यहाँ से आप देख पाओगे। मैं आपको देखिए बता देता हूँ, एक्चुअली जो क्वेश्चन पूछा गया था वहां से आप देख पाओगे। ये जो है बैंकिंग वाला क्वेश्चन है कि एक सर्कल में जो है 8 अलग-अलग दोस्त हैं, इसके बारे में जो है आपको कुछ आइडिया दे दिया गया है, कौन किसके बगल में बैठा है, इससे सवाल पूछा गया था। ठीक है, आगे देखिए इसी तरह से कुछ और सवाल है, ये देखिए यहाँ से आप देख पाओगे S B T M R ये जो दिया गया है, इससे आपको बताना है कि बारहवें अक्षर पे कौन बैठा हुआ है। इस तरह से ये रैंकिंग वाली जो है क्वेश्चन आपको रीजनिंग में देखने को मिलेगा। तो रीजनिंग के लिए जो है रैंकिंग वगैरह आपको देखकर जाना है। एसर्टेशन और जो स्टेटमेंट है या फिर कंक्लूजन है उससे सवाल पूछा गया था, यहाँ से आप देख सकते हो। इस तरह के सवाल जो है रीजनिंग से आपको देखने को मिलता है। और यहाँ से देखिए मैथमेटिक्स वाले भी कुछ क्वेश्चन को हम लोग देख लेंगे। यहाँ से देखो ये डायरेक्शन और स्पीड, डायरेक्शन का ये क्वेश्चन देखिए, डायरेक्शन से भी क्वेश्चन पूछा गया था। आगे देख लेते हैं कुछ और चीजों को। ये देखो, अब देखिए कंप्यूटर के जो क्वेश्चन है वो आप यहाँ से देख सकते हो। मैक्रिफ प्लस जो है एग्जाम्पल है, किसका एग्जाम्पल है ये बताना है। बेनिफिट ऑफ रिन्यूएबल एनर्जी पर जो है डिजाइन वगैरह जो है इसका सर्वाधिक जो फायदा है वो किसे मिलने वाला है, इससे सवाल पूछा गया था। माइक्रोसॉफ्ट की स्वामित्व वाली क्लाउड स्टोरेज सर्विस निम्नलिखित में से कौन सा है, ये आपसे पूछ लिया गया था। इसी तरह से देखिए कुछ शॉर्टकट की के बारे में पूछा गया था। पावर बैकअप, यूपीएस का क्या काम है उससे सवाल पूछा गया था, यूपीएस का फुल फॉर्म पूछ लिया गया था। ब्लूटूथ के माध्यम से हम जो कुछ फोटो भेजने के लिए दो स्मार्टफोन में आपस में कनेक्ट होते हैं उसे किस नेटवर्क से जाना जाता है, एक्चुअली ये लोकल एरिया नेटवर्क होता है, इससे सवाल पूछे गए थे। निम्नलिखित में से कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम का एक उदाहरण है, वर्ड, विंडो, बिंग या फिर एज। तो इसका राइट आंसर देखिए क्या हो जाएगा, विंडो हो जाएगा। अब देखिए टीचिंग एप्टीट्यूड में किस तरह के सवाल पूछे गए थे। मुख्यतः प्रभावी शिक्षण का जो प्रकार ही है, फंक्शन है, वो क्या है, ये सवाल पूछा गया था। अधिगम के आकलन, देखिए assessment of learning, assessment for learning, assessment as learning से सवाल पूछा गया था। देखिए ये अच्छे से आप जो है इसको पढ़कर जाइएगा, यहाँ से सवाल आपको देखने को मिलेगा। अब देखिए प्याजे से एक प्रश्न आपको देखने को मिल जाएगा, ये देखिए प्याजे से सवाल पूछ लिया गया है सीधा सीधा। आगे देखिए कुछ और चीजों को मैं दिखा देता हूं आपको। अब देखिए ये जो एडोलेसेंस है उससे सवाल पूछा गया था, एडोलेसेंस स्टेज के बारे में सवाल पूछ लिया गया था। आगे देखते हैं, एक्चुअली पिक्चर थोड़ी सी गड़बड़ है, कोई बात नहीं, ये जो है सवाल यहाँ से पूछ लिया गया था। तो ये था क्वेश्चन आप लोगों के लिए। आप लोगों से रिक्वेस्ट है इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि टीजीटी वाले एग्जाम में सभी का बेनिफिट हो सके। ये पीडीएफ टेलीग्राम चैनल पे आप लोगों को मिल जाएगा। वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। Have a good day.